किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे vipul booster के। Vipul Booster Godrej कंपनी का एक PGR प्रोडक्ट है, जिसे किसान vipul booster के नाम से जानते हैं।
इसका इस्तेमाल सब्जियों में, फसलों में बढ़वार बढ़ाने के लिए खूब किया जाता है। आज हम बात करेंगे इसके मोड ऑफ एक्शन की, इसके कंटेंट की और इसके रेन पास्टरनेस टाइम की। इसे किस किस फसल में किन किन दवाइयों के साथ मिलाकर किया जा सकता है, इसकी डोज व कीमत सहित सभी सवालों पर आज हम बात करेंगे। तो मैं हूं LR Chaudhary, आप देख रहे हैं Kheti Discovery.
किसान भाइयों, आपने vipul booster का नाम तो खूब सुना होगा। vipul booster में कंटेंट होता है ट्राइकोंटानुल।
ट्राइकोंटानुल दो प्रकार का होता है, एक दानेदार ग्रेनुअल के रूप में आता है जो कि 0.05% GR होता है, और दूसरा लिक्विड फॉर्मूलेशन में आता है जो कि ट्राइकोंटानुल 0.1 EW के रूप में आता है। किसान भाइयों, ये मार्केट में बहुत सारी कंपनियों का आ रहा है, जैसे गोदरेज की बात करें तो vipul booster के नाम से आता है,
डाउ एग्रो साइंस का Miraculan के नाम से आता है,
FMC का मिराकल के नाम से आता है, RCS India limited का ताकत के नाम से आता है, और IPL का कोंटानो, कोंटानोल के नाम से आता है, और डेरिक का सुल्तान के नाम से आता है। किसान भाइयों, इसे इसके मोड ऑफ एक्शन की अगर बात करें तो इसके काम करने की जो प्रक्रिया है, यह पौधों में भोजन बनाने की प्रक्रिया में पौधों की सहायता करता है, यानी कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया जो कि फोटोसिंथेसिस को बढ़ाता है। यह एक नेचुरल plant_groth_regulator है। याद रहे, ये रेगुलेटर है, प्रमोटर नहीं है।
अब आप सोच रहे होंगे कि ये रेगुलेटर क्या होता है और प्रमोटर क्या होता है, तो इसके ऊपर भी नेक्स्ट वीक तक मैं वीडियो डालने जा रहा हूं संपूर्ण जानकारी के लिए कि प्रमोटर क्या होता है और रेगुलेटर क्या होता है। तो ये वीडियो भी आपके लिए देखनी बहुत ज़रूरी है।
इस प्रोडक्ट के इस्तेमाल से पौधों में प्रोटीन बनाने की प्रक्रिया बढ़ जाती है। चूँकि प्रोटीन बनने से ही पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं। आप में बहुत सारे किसान ऐसे होंगे जिन्हें कई बार रिज़ल्ट बम्पर मिल जाता है, लेकिन कई बार रिज़ल्ट बिल्कुल नामात्र ही मिलता है, जबकि एक ही कंपनी का एक जितनी बराबर डोज डाली जाती है फिर भी जो रिज़ल्ट है वो डिफरेंट रहते हैं। बट ऐसा क्यों होता है, आइए जानते हैं। वनस्पति के प्रकाश संश्लेषण को एक प्रकार से दो भागों में बांटा जाता है, यानी कि इसके दो भाग होते हैं। एक होता है सी थ्री प्लांट, जो कि अंधेरा होते ही अपने प्रकाश संश्लेषण क्रिया को तुरंत बंद कर देता है, यानी कि यूँ कहें कि इसकी प्रकाश प्रकाश संश्लेषण क्रिया जो है वो बंद हो जाती है अंधेरा होते ही। और जो दूसरा होता है वो होता है C four plant. C four plant में अंधेरा होने के बाद भी दो से तीन घंटे तक प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया जो है काम करती रहती है। इन्हीं दो जो सी थ्री प्लांट होता है और सी फोर प्लांट होता है। इसके अंदर अलग अलग कैटेगरी के अंदर फसलों को बांटा जाता है। सी थ्री प्लांट वो होते हैं जिनके अंदर अंधेरा होते ही उसके अंदर प्रकाश संश्लेषण की क्रिया तुरंत बंद हो जाती है और सी फोर प्लांट वो फसलें होती हैं जिनके अंदर अंधेरा होने के बाद दो से तीन घंटे तक प्रकाश संश्लेषण की क्रिया निरंतर चलती रहती है, जिस वजह से उन फसलों के अंदर जो रिजल्ट है वो बम्पर आता है। क्योंकि जब इवनिंग टाइम में छिड़काव किया जाता है तो हम अंधेरा होते होते लास्ट समय तक खेत में छिड़काव करते रहते हैं और तुरंत अंधेरा हो जाता है और फसल के अंदर हमें रिजल्ट नहीं मिलता है। लेकिन कुछ ऐसी फसलें होती हैं जिनके अंदर सी फोर जो प्लांट होते हैं उनके अंदर अगर अंधेरा होते होते भी छिड़काव किया जाए तो भी वो फसलों के अंदर अच्छा काम कर जाता है। अब मैं आपको मुख्य रूप से सी फोर प्लांट कुछ फसलें बता देता हूँ कि ये कौन सी कौन सी फसलें हैं। इनमें अगर बात करें तो प्याज, लहसुन, गन्ना, मक्का, बाजरा, ज्वार, गेहूं, धान, चरी, कपास आदि ये प्रमुख वो फसलें हैं जो सी फोर प्लांट हैं। और इसके अलावा आप ये ना सोचें कि सी थ्री प्लांट के अंदर इसका रिजल्ट नहीं होता है, उनके अंदर ही होता है, लेकिन उनके अंदर जो है आप मॉर्निंग टाइम में छिड़काव करें। वैसे ये सभी फसलों में अच्छा काम करता है, जैसे मिर्च, टमाटर, सेब, अंगूर, सोयाबीन, इन सभी फसलों के अंदर जो है जितनी भी सब्जियां हैं हर प्रकार की फसल के अंदर आप इसे छिड़काव कर सकते हैं। ये नहीं है कि जो मैंने सी फोर प्लांट बताए हैं इनके अंदर ही आप छिड़काव करें, यानी कि इनके अंदर रिजल्ट बम्पर आता है और अंधेरा होने के बाद भी इन फसलों के अंदर रिजल्ट आ जाता है। किसान भाइयों, अब बात करते हैं इसके वो प्रमुख ग्यारह कार्य इलेवन जो है वर्क्स जो इसने क्रॉप के अंदर करने होते हैं। जैसे फल फूल के झड़ने को ये कम कर देता है, यानी कि ड्रॉपिंग होती है उसे कंट्रोल करता है। फलों के रंग, चमक, आकार व साइज में काफ़ी सुधार करता है। उत्पादन में वृद्धि करता है। अनचाही हाइट जो होते है उस होती है उस वृद्धि को भी ये रोक देता है, यानी कि ये प्रमोटर नहीं है, रेगुलेटर है। रेगुलेटर मीनिंग इसने मेंटेन करनी होती है हाइट को, अगर कम हो रही है तो उसे, अगर हाइट कम होती है तो बढ़ा देता है, अगर ज़्यादा बढ़ गई है तो उसे कंट्रोल कर लेता है, जिसकी वजह से फल और फूल काफ़ी आ जाते हैं और फसल का ऑटोमेटिक जो है वज़न बढ़ जाता है, यील्ड बढ़ जाती है। हरित लवक में वृद्धि करता है, यानी कि जो हरापन है, जो फसल पीली होती है, रुक गई होती है, उसे काफ़ी हरी कर देता है। पौधों की वृद्धि सही दिशा में करता है, यानी कि अनचाही जो है अननेसेसरी किसी एक तरफ फसल झुक गई है, एक तरफ बिल्कुल नहीं है, तो उसमें भी ये कंट्रोल करता है, यानी कि बराबर बैलेंस बना के रखता है उसको। अधिक ठंड पाला जो है सहन करने की क्षमता भी देता है, यानी कि सर्दी से बचाता है फसल को। रोगों से लड़ने की ताकत देता है, प्लांट का विकास करता है। हमारी फसलों को मजबूती प्रदान करता है। अधिक गर्मी में पौधे की गुणवत्ता बनाए रखने में भी ये कार्य करता है। तो ये इसके प्रमुख ग्यारह कार्य है। इसके अलावा और भी बहुत सारे छोटे छोटे कार्य होते हैं जिसकी वजह से इसका छिड़काव करने से फसल जो है हमारी अच्छी यील्ड हमें दे जाती है। किसान भाइयों, इसके कम्बिनेशन की बात करें तो लिक्विड को किसी भी अन्य पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड के साथ मिक्स करके आप छिड़काव कर सकते हैं। इसे सिर्फ आप NPK के साथ छिड़काव ना करें और जो ऑक्सीक्लोराइड होती है, ऑक्सीक्लोराइड की जो भी दवाइयाँ होती हैं उसके साथ भी इसे मिक्स ना करें, इस चीज़ का भी ध्यान रखें। अन्य किसी भी इंसेक्टिसाइड के साथ मिक्स कर सकते हैं। और इसके डालने का जो समय है वो उसके बुआई से लेके कभी भी आप इसका छिड़काव कर सकते हैं। ऊपर खास करके जब फ्लावरिंग आ रही होती है उस समय करें तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है। और ग्रेनुअल को आप किसी भी अन्य fertilizer के साथ मिक्स करके छिड़काव कर सकते हैं। नीचे भूमि के अंदर जब भूमि तैयार करते हैं बुआई के लिए उस समय डाल दें, या पहले पानी पहली सिंचाई पर और दूसरी सिंचाई पर दे दें। तीसरी सिंचाई पर देने पर रिजल्ट जो है ग्रेनुअल का कम आता है। अगर बात करें इसके रेन फास्टनेस टाइम की, तो भूमि में देने के देने वाली खाद को जब मर्जी आप बारिश हो जाए इसे नीचे भूमि में देने के बाद तो फ़ायदेमंद ही होता है। और अगर लिक्विड की बात करें तो तीन घंटे के बाद अगर बारिश हो जाती है तो आपका फसल के अंदर कोई नुकसान नहीं होगा। बात करते हैं आज के विशेष ज्ञान की। किसान भाइयों, ट्राइकोंटानूल एक नेचुरल plant groth regulator है, यानी कि जिन फसलों में हार्मोन ज़्यादा होता है उनमें से निकाल कर इसे तैयार किया जाता है और जिन फसलों में इसकी कमी होती है उनमें इसे इस्तेमाल किया जाता है तो इसका रिजल्ट जो है वो अच्छा आ जाता है। किसान भाइयों, अगर इसकी डोज की बात करें तो ग्रेनुअल दानेदार को आप तीन के जी प्रति बीघा, पाँच के जी प्रति एकड़ और बारह के जी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से दे सकते हैं। और अगर लिक्विड की बात करें तो दो एम एल प्रति लीटर वाटर आप दे सकते हैं। जितना पानी होगा उसकी डबल डोज इसकी कर दें। और अगर ढाई सौ एम एल बीघा के हिसाब से दे सकते हैं, चार सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से दे सकते हैं और एक लीटर प्रति हेक्टेयर के हिसाब से इसे दे सकते हैं। प्रति लीटर वाटर दो एम एल की डोज रखें, जितना मर्जी पानी हो उसका डबल इसे कर लें। किसान भाइयों, अगर इसकी कीमत की बात करें तो दानेदार पाँच के जी जो पाँच के जी की कीमत होती है वो लगभग ढाई सौ रुपये से शुरू होकर तीन सौ रुपये के आसपास होती है। और जो ब्रांड होते हैं ज़्यादातर वो लगभग पाँच किलो की पैकिंग चार सौ रुपये के आसपास होती है। और अगर लिक्विड की बात करें किसान भाइयों तो ढाई सौ रुपये से लेकर तीन सौ रुपये प्रति लीटर के आसपास इसका रेट होता है। और जो ब्रांड होता है वो लगभग पाँच सौ रुपये प्रति लीटर के आसपास रेट होता है। अलग अलग राज्यों में किसान भाइयों मैंने देखा है कि कई जगह इसके रेट बहुत ज़्यादा हैं, तो अलग अलग राज्यों के अंदर इसके रेट थोड़े डिफरेंट हो सकते हैं। किसान भाइयों, ये थी संपूर्ण जानकारी। जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो किसान भाइयों वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें ताकि अन्य किसान भाई हमारे इसका फ़ायदा उठा सकें। अच्छी जानकारी अच्छे किसानों तक पहुंचे तो बहुत अच्छी बात है। मिलते हैं किसान भाइयों नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी जानकारी के साथ। तब तक दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।